jdu और यूँ कहें कि bihar की राजनीति में जो दो एक समान जैसी चीज़ें दिख रही हैं sharad yadav और lalu prasad yadav के बीच में, वो दोनों की कहानी यही है कि दोनों नीतीश कुमार के सताए हुए हैं एक तरह से। sharad yadav इसलिए सताए हुए हैं क्योंकि sharad yadav की बिना सुने नीतीश कुमार पार्टी में और सरकार में फैसले ले रहे हैं। lalu yadav इसलिए सताए हुए हैं क्योंकि बड़ी संख्या ला करके और नीतीश कुमार को गठबंधन में लेकर के भी वो बीच रास्ते में उन्हें छोड़ के चले गए। कल की रैली इस दृष्टि से जो gandhi maidan में patna में हुई, काफ़ी ऐतिहासिक रही, काफ़ी महत्वपूर्ण है। हालांकि ये अक्सर होता है और ये हमारी आदत में, हमारे स्वभाव का हिस्सा बन चुका है कि lalu prasad yadav का नाम आते ही हम चुटकुले शुरू कर देते हैं, हम अगंभीर तरीके से उनके ऊपर टिप्पणियां करने लगते हैं। लालू प्रसाद ने एक फ़ोटो ट्वीट की, वो फ़ोटो उन्हें किसने दी, कैसे मिली, उसका पीछे के निहितार्थ क्या थे, कैसे वो ट्वीट हुई, इन सारी कथाओं में वो उस पूरी रैली का लब्बोलबाब फंस के रह गया। इस फोटो की पूरी राजनीति में और सोशल मीडिया की इसकी ट्रोलिंग जो जिस तरह से होने लगी, उसके पीछे जो चीज़ें नहीं दिख पाई वो ये नहीं दिखी कि ये लगभग उतनी ही संख्या थी जितनी संख्या महागठबंधन की घोषणा के दौरान नीतीश कुमार और लालू ने साथ रूप से जो संयुक्त रूप से रैली की थी उसमें थी। bihar के स्वाभिमान के नारे के साथ में उस रैली को बुलाया गया था। उस रैली में भी जो बहुतायत लोग थे, जो बहुतायत भीड़ थी, वो लालू प्रसाद की लाई हुई थी और इस रैली में भी एक बहुतायत भीड़ लालू प्रसाद की जुटाई हुई रही। दूसरी चीज़ बहुत महत्वपूर्ण यह है कि जिस तरह की परिस्थितियों से bihar इस वक्त गुजर रहा है, सरकार से लालू प्रसाद पूरी तरह से बाहर हैं, सत्ता में वो बैठे हैं जो लालू के विरोधी हैं, भारतीय जनता पार्टी और jdu। इसके बावजूद लोगों ने हिम्मत की, सामर्थ्य जुटाया, बाहर निकले। bihar का एक बड़ा हिस्सा बाढ़ की चपेट में है, लोगों के पास आश्रय नहीं है, इसलिए एक बड़े हिस्से से लोग नहीं पहुंचे। शायद वो भी एक वजह रही कि संख्याएं और भी बड़ी हो सकती थी रैली की, अगर इस तरह की वातावरण की चुनौती, इस तरह की बारिश की चुनौती, बाढ़ की चुनौती उनके सामने नहीं होती। तीसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि एक साथ मंच पे लोगों को बांधना और मैदान तक लोगों को लेके आना, ये विपक्ष के लिए बहुत ज़रूरी है। sharad yadav ने इस भूमिका को बहुत सुंदर तरीके से निभाया जब उन्होंने ऑल पार्टी मीटिंग विपक्ष के लोगों को एक साथ एकजुट किया, एक ही टेबल के चारों तरफ दिल्ली में। ये उनकी खूबी थी, ये उनका कौशल था। इस कौशल में लालू उनसे कहीं कहीं पिछड़ते हैं। जैसे rahul gandhi को शायद हमेशा एक परहेज रहता है, मायावती एक बेहतरीन मौका चूक गई और उस रैली में नहीं गई, लेकिन इसके बावजूद लालू के पास ज़मीन पे लोग हैं और sharad yadav के पास शहर में लोग हैं, सत्ता के गलियारों में लोग हैं, राजनीतिक दलों में लोग हैं जो उनको एक साथ सुनना चाहते हैं। ये सामंजस्य इस वक्त मजबूरी का सामंजस्य है, ये सामंजस्य चोट खाने का सामंजस्य है। ये सामंजस्य होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इससे भी ज़रूरी है कि ये सामंजस्य लंबा चले, क्योंकि विपक्ष का विपक्ष बने रहने के लिए बोलते रहना ज़रूरी है और सत्ता पक्ष को घेरने के लिए एकजुट रहना ज़रूरी है। यही सबसे बड़ी चुनौती भी है sharad yadav के सामने और लालू प्रसाद के सामने भी कि वो अपने अपने अहम के टकराव को कब तक साधे रखते हुए इस सामंजस्य को बनाए रखते हैं और बाकी कितने सारे और लोगों को अपने साथ जोड़ पाते हैं। लालू इतनी बड़ी संख्या लेके मैदान में आ पाए, ये एक उपलब्धि है। sharad yadav लोगों को इकट्ठा कर पाए दिल्ली में भी और वहाँ पर भी, ये भी एक उपलब्धि है। लेकिन चुनाव में भी फासला है। लोगों के बीच विपक्ष की इस एकजुटता या घंटी बांधने की जो कोशिश है, इसकी जो पूरी तैयारी है, इसका टिके रहना, इसका स्थायी बने रहना और इसका आगे बढ़ना ये बहुत आवश्यक है। देखना यह है कि किस तरह से ये राजनीतिक पार्टियां और ये चेहरे जो अपने अपने समय के हीरो रहे हैं और आज के समय में भी जिनकी एक रेपुटेशन है, एक पहचान है, किस तरह से इन संदेशों को लेके आगे बढ़ पाते हैं। नीतीश कुमार के लिए ज़्यादा चिंताजनक बात यह है कि विपक्ष उनके यहाँ, उनके उनके गढ़ में आकर के, राज्य की राजधानी में आकर के दहाड़ के जा रहा है। नई पीढ़ी बहुत ऊंचे और तल्ख स्वरों में नेतृत्व की नई आशाएं और नए अंकुर दिखाती नजर आ रही है और ये समझ में आ रहा है कि लालू प्रसाद के पास जो वोट थे वो कहीं गए नहीं हैं। चुनौती बाकी है विपक्ष के सामने भी और सत्ता पक्ष के सामने भी।